क्या आप जानना चाहते हैं कि एक मुफ्त QR कोड कैसे बनाते हैं तो फिर ये विडियो देखते रहिए नमस्ते, मेरा नाम एकता है सबसे पहले तो सवाल ये है कि QR कोड क्यों बनाए, इसकी क्या अवशकता है अगर आप सोचते हैं कि आपके एक राहक, आपकी वेबसाइट का पता या URL याद रखेंगे या आपके Facebook पेज का URL घोज कर, टाइप करके उसे फिर लाइक करेंगे तो आपको जादा ही एक्सपेक्ट कर रहे हैं ऐसा होने की संभावना कम ही है किसे याद रहता है किसी का URL लेकिन अगर आप अपने विग्यापन के साथ एक QR कोड जोड़ दें और खास ओफर या डिसकाउंट दें तो ग्राहक अपने स्मार्टफोन से उसी समय QR कोड स्कैन करके आपकी वेबसाइट तक या आपके फेस्बुक पेज तक जरूर पहुँचेंगे जैसे जैसे आपकी वेबसाइट पर आपके ग्राहक पढ़ते हैं आप उन्हें और सामान बेच सकते हैं और अपना प्रॉफिट या मुनाफ़ा बढ़ा सकते हैं तो QR कोड एक माध्यम है जिसके सही इस्तमाल से आप अपना बिजनेस ओनलाइन पढ़ा सकते हैं आप अपने मर्चंडाइज या विजिटिंग कार्ड पर अपने ओनलाइन स्टोर या फेस्बुक पेज का विक्यापन तो दे ही सकते हैं अब न्यूसपेपर के इश्तिहार में भी QR कोड द्वारा खास डिसकाउंट का विक्यापन दे कर अपने ग्रहकों को अपनी ओनलाइन दुकान पर फेज सकते हैं चलिए, सीखते हैं कि एक मुफ्त QR कोड कैसे बनाते हैं सबसे पहले ब्राउजर में उपर टाइप कीजिए qrstuff.com ये एक वेबसाइट है जहां पर आप मुफ्त QR कोड बना सकते हैं यहाँ देखिए, लेफ्ट साइट में बहुत सारे डेस्टिनेशन यूरल हैं यानि कि आप इन सब चीजों के QR कोड बना सकते हैं फिलहाल मैं आपको दो या तीन उधारन या एक्जाम्पल दे देती हूँ देखें ये है सबसे पहला वेबसाइट यूरल आप अपनी नजर यहां राइट साइट पर या दाहिनी तरफ रखें और आप देखिए कि जैसे जैसे मैं टाइप करती हूँ ये QR कोड कैसे अपने आप बन जाता है तो चलिए अपनी वेबसाइट का यूरल टाइप कर देती हूँ क्याकैसे.com और ये हमारा QR कोड यहां पर बन गया आप इसे यहां पर प्रिव्यू कर सकते हैं आप चाहें तो आप इसका रंग भी बदल सकते हैं तो चलिए हम कोई रंग चुन लेते हैं जैसे कि ये मैंने हरा रंग चुना और यहां पर ये वाला शेड जो है मैंने सिलेक कर दिया और अब आप चाहें तो इस QR कोड को डाउनलोड कर सकते हैं और अपने विजिटिंग कार्ड में या अपने किसी इश्तिहार में भी डाल सकते हैं तो चलिए टाउनलोड के बटन पर क्लिक कर दिया और ये फाइल जो है मैंने अपने फोल्डर में सेव कर दी ये देखें ये फाइल यहां पर आ गई अब हम कोई फेस्बुक पेज दे लेते हैं ये देखें यहां पर फेस्बुक है फेस्बुक पर ट्रिक किया आप जाहें तो अपने फेस्बुक पेज पर लिंक कर सकते हैं या फिर आप एक ऐसा लिंक बना सकते हैं जिससे की लोग आपके फेस्बुक पेज को लाइक करें तो हम ये second option, दूसरी option चूज़ कर लेते हैं Create Facebook Like और हम यहाँ पर अपने Facebook page का URL टाइप कर लेते हैं www.facebook.com slash क्या कैसे और page का title है क्या कैसे Internet Tutorials अब यहाँ देखिए ये QR code बन गया आप चाहें तो आप इसका रंग बदल सकते हैं हम कोई अच्छा सा blue का shade चुन लेते हैं जैसे कि ये और इस QR code को हम download कर लेते हैं Download के बटन पर क्लिक किया और इसको हम save कर लेते हैं तो ये जो है file save हो गई इसी प्रकार से आप अपना Twitter, LinkedIn, Instagram, 4Square इन में से कोई भी profile का आप QR code बना सकते हैं एक पार आप QR code किसी भी offline channel में यूज़ करते हैं तो फिर लोग उस QR code को scan करके आपकी online property में जैसे कि Facebook page या फिर आपके YouTube channel पर भी जा सकते हैं अब आपने सीख लिया है कि QR code की क्या आवश्यक्ता है और move QR code कैसे बनाते हैं वीडियो पसंद आया तो YouTube में like का बटन जरूर दबाईए और share कीजिए आप हमारे YouTube channel को subscribe करके नए वीडियो की जानकारी लगातार प्राप्ट कर सकते हैं अगर आप PC से देख रहे हैं तो आप यहां क्लिक करके हमारे सारे वीडियो एक साथ देख सकते हैं क्या कैसे देखते रहिए और सीखते रहिए खन्यवाद